गुड आफ्टरनून फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल virtuous में। मैं ध्रुव धनखड़, फॉर्मर SBI PO। एक छोटा सा, एक ब्रीफ सा सेशन RRB clerk mains के लिए जो स्टूडेंट्स अपीयर करने वाले हैं, मेरे जो बहुत सारे जो रेगुलर स्टूडेंट्स हैं जो अभी 20 फरवरी के एग्ज़ाम में बैठेंगे, आ, उनके लिए एक छोटा सा सेशन लेकर आया हूँ। अब ऑलरेडी बहुत ज़्यादा समय बचा नहीं है, आखिरी के कुछ दिन है। 16 फरवरी आज तारीख हो चुकी है, सिक्सटीन का आज का डेट है आपके पास, सेवनटीन्थ है, एटीन्थ है, नाइनटीन, मतलब तीन चार दिन आपके पास बचे हैं। और जनरली एग्जाम से एक दिन पहले आप रिलैक्स करना ही पसंद करते हैं, हैवी प्रिपरेशन नहीं करते, जो सही स्ट्रैटेजी एकदम। तो एग्जाम से पहले पहले मेरी क्या दरखास्त रहेगी आप लोगों से, वो मैं शेयर कर देता हूँ। एक सबसे पहले तो मैं ये बताऊँगा कि आरआरबी क्लर्क मेंस का जो पैटर्न है वो एग्जैक्टली सेम है as RRB PO mains. जो डिफरेंट सेक्शंस का जो स्ट्रक्चर है, जो टाइमिंग्स हैं वो बिल्कुल सेम है। कंपोजिट दो घंटे का समय है। रीजनिंग के पचास क्वेश्चंस, सॉरी पचास मार्क्स, चालीस क्वेश्चन, क्वांट्स के भी चालीस क्वेश्चन, पचास marks, English and English slash Hindi and general awareness के लिए फोर्टी क्वेश्चन फोर्टी मार्क्स और कंप्यूटर के लिए फोर्टी क्वेश्चन ट्वेंटी मार्क्स का वेटेज है। टोटल टू हंड्रेड क्वेश्चन टू हंड्रेड मार्क्स का आपका वेटेज रहेगा, ठीक है। तो वो काफ़ी सेम है। अगर आप देखना चाहते हैं कि सर एग्ज़ाम कैसे अटेम्प्ट किया जाए, तो उसके लिए मैंने आरआरबी PO mains के लिए एक how to attempt the exam या how to attempt the paper कैसे डिवाइड किया जाए टाइम, उस पर वीडियो बनाया था। वो लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दूंगा। तो वही बातें फिर से रिपीट करने का कोई सेंस नहीं निकलता, तो वो वीडियो आप ज़रूर देख लीजिएगा एक बार, उससे आपको काफ़ी आइडिया मिल जाएगा। अब उसके साथ साथ और क्या क्या बातें मैं अपनी तरफ से ऐड करूँगा, एक मिनट अच्छे से सुनिएगा। सबसे पहले तो आ, पेपर में जाने से पहले आपको ये पता रहना चाहिए कि पेपर का रफली क्या लेवल रहता है। तो आरआरबी क्लर्क मेंस का जो लेवल है सभी मेंस में सबसे ईजियर लेवल रहता है। आरआरबी PO मेंस से अगर आप कंपेयर करेंगे तो उससे भी पेपर का लेवल नीचे रहेगा, आईबीपीएस क्लर्क मेंस से भी नीचे रहेगा। तो पेपर का level easy easy to moderate की तरफ आपको देखने को मिलेगा। हाईली स्कोरिंग पेपर आएगा, तो आपको अटेम्प्ट्स भी ज़्यादा करने हैं, ठीक है। और एग्ज़ाम में जाने से पहले मेरी दरखास्त ये रहेगी कि पिछले साल के दो पेपर्स आप सॉल्व करके जाएंगे, जिसमें से आ, कल का जो मेरा सुबह साढ़े ग्यारह बजे का सेशन रहेगा और परसों का भी, आने वाले दो तीन दिन तक मेरी कोशिश ये रहेगी कि आरआरबी क्लर्क मेंस के मेमोरी बेस्ड क्वेश्चंस पिछले दो साल के ऑलमोस्ट सारे के सारे क्वेश्चंस आपको सॉल्व करवा दूं। तो आने वाले दो तीन क्लासेस आप सुबह साढ़े ग्यारह बजे की ज़रूर देखिएगा। लाइव देख सकें तो बहुत बढ़िया, रिकॉर्डेड देखना चाहें तो रिकॉर्डेड भी देख सकते हैं। वो बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको एक आइडिया देगा कि यार आरआरबी क्लर्क में इसमें किस लेवल के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, क्योंकि रीजनिंग आपकी हाईली स्कोरिंग आएंगी, आप काफ़ी अच्छा स्कोर कर पाएंगे रीजनिंग के अंदर भी। क्वांट्स थोड़ा सा रीजनिंग से मे बी टफर साइड पे रहेगा, पर इन जनरल अगर आप बात करें तो भी मॉडरेट से ऊपर लेवल जाने की कोई चांस नहीं है। जनरल अवेयरनेस जनरल अवेयरनेस आप लोग ठीक ठाक स्कोर कर सकते हैं।
काफ़ी क्वेश्चंस आपको करंट अफेयर से देखने को मिलेंगे, काफ़ी क्वेश्चंस डायरेक्ट क्वेश्चंस रहेंगे। तो करंट अफेयर्स का रिवीजन आप ऑलरेडी कर रहे हैं, उसमें लगे रहिए, अच्छे से रिवाइज कीजिए। अब काफ़ी लोग मुझसे पूछ रहे थे कि सर बजट के रिगार्डिंग क्या रहेगा, कि इस साल का बजट हमें आरआरबी क्लर्क मेंस के लिए तैयार करना है। तो मुझे नहीं लगता कि इस साल का बजट से कोई क्वेश्चन रहेगा। एक बार आप इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट ज़रूर पढ़ लीजिएगा, पर इन डिटेल आप पिछले साल वाला बजट ही तैयार करके जाएंगे, ठीक है। 2020 2021 वाला करके जाएंगे, 21-22 वाला ऊपर ऊपर से ओवरव्यू एक बार आप देख लीजिएगा, एक सुपरफिशियल रीडिंग दे दीजिएगा उसको, पर इंपॉर्टेंट डिटेल में पिछले साल वाला बजट बजट रहेगा, ठीक है। इसके अलावा हिंदी इंग्लिश के लिए मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा कि यार जस्ट बिकॉज इंग्लिश में आपको थोड़ा इश्यू होता है, इसका मतलब ये नहीं कि ऑटोमेटिक सिलेक्शन हिंदी बन जाता है। हिंदी के लिए मैंने आपसे पहले भी कहा था कि हिंदी में आप स्कोर ज़्यादा कर सकते हैं, पर हिंदी में वो लोग स्कोर करते हैं जिनकी हिंदी में कमांड होती है। अगर आप लोगों की हिंदी में कमांड ही नहीं है और आप काफ़ी टाइम से इंग्लिश प्रिपेयर कर रहे हैं पर इंग्लिश में स्कोर नहीं कर पा रहे, तो मैं स्टिल सजेस्ट करूंगा कि आप इंग्लिश को ही सेलेक्ट करें, वहाँ पर आप हिंदी से ज़्यादा बेटर स्कोर कर पाएंगे। तो इस बात का थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। कंप्यूटर आपका काफ़ी स्टैंडर्ड आएगा, ऑलरेडी आप प्रिपेयर कर रहे हैं कंप्यूटर और जनरल अवेयरनेस पे आपकी स्पेशल फोकस है आखिरी के कुछ दिनों में। और रीजनिंग और क्वांट्स के लिए मैंने बता दिया है कि प्रीवियस ईयर पेपर्स डिस्कस करवाए जाएंगे आने वाले दो तीन दिनों के लिए, और अच्छे से क्लासेस अटेंड कीजिए। ये लाइव सेशंस आप ज़रूर देखिए जाइएगा, इससे आपको पर्सपेक्टिव मिलेगा, आइडिया मिलेगा कि क्या हम ये क्वेश्चंस, एक तो लेवल पता चल जाएगा और ये भी पता चल जाएगा कि हमारी प्रिपरेशन क्या ऐसी है कि हम टाइम के अंदर ये क्वेश्चन अटेम्प्ट कर सकते हैं कि नहीं कर सकते, क्योंकि जो कट ऑफ है वो आपका अच्छा कट ऑफ जाता है, मोर देन फिफ्टी परसेंट रहता है ओवरऑल कट ऑफ हंड्रेड में से। अगर आप देखिए लास्ट ईयर की जो कट ऑफ से एक बार आप देख लीजिएगा, स्टेट वाइज आपको आइडिया लग जाएगा। और इसके अलावा वैकेंसी से रिगार्डिंग सिंह सर ने आपके लिए एक छोटा सा वीडियो डाला था कि जो बैंक ऑफ बड़ौदा की जो vacancy withdrawn and vacancies added का कट ऑफ पे क्या इफेक्ट पड़ सकता है, आ, वो वीडियो जाके एक बार चेक कर लीजिएगा। तो आपके स्टेट पे अगर कोई इंपैक्ट है तो आपको क्लियर हो जाएगा कि यार इससे मुझे फ़ायदा मिलेगा, नुकसान मिलेगा। जनरली फ़ायदा ही मिलेगा जो जो सिलेक्टेड है ऑलरेडी मेंस के लिए अपेयर होने वाले हैं। तो कोई टेंशन की बात नहीं है, आ, बस अपना बेस्ट देना है, इस बात का ध्यान रखिएगा। बस आपको अपना बेस्ट देना है, कुछ भी एक्स्ट्रा चीज़ें मत सोचिएगा। पेपर का जो एनवायरनमेंट रहता है ना फ्रेंड्स, वो ऑलरेडी इतना प्रेशर्ड एनवायरनमेंट रहता है कि आप और एक्सटर्नल स्ट्रेस ले लेते हो और परेशान हो जाते हो ना, तो उससे बहुत प्रॉब्लम होती है। और एक चीज़ मैं हमेशा बोलता हूँ कि पेपर में ऐसे पॉइंट्स आपके सामने ज़रूर आएंगे जहाँ पर आप डीमोटिवेटेड फील करेंगे, ऐसा फील करेंगे कि यार अब इस पेपर को बचाना पॉसिबल नहीं है, पर ऐसा कभी नहीं होता। हमेशा हमेशा आप पेपर को ख़राब से अच्छा बना सकते हैं, बस बस ये जो एटीट्यूड है इसको हमें छोड़ना पड़ेगा। डीमोटिवेटेड होना, डिप्रेस हो जाना, लो फील करना, ये सब के लिए टाइम नहीं रहता यार, इन सब के लिए टाइम नहीं रहता। तो एक सेम एनर्जी के साथ, एक सेम फोकस के साथ पूरा का पूरा पेपर अटेम्प्ट करना है। जस्ट बिकॉज एक सेक्शन थोड़ा हल्का जा रहा है, दैट मीन्स उसका कोई मीनिंग ये नहीं रहता कि आगे के भी सेक्शन में क्वेश्चन नहीं होंगे या फिर और जो बाकी सेक्शंस हैं वो भी ख़राब होंगे। तो हमेशा ये मान के चलिएगा कि मैं कभी भी सिचुएशन को चेंज कर सकता हूँ और लगे रहना है पेपर में, एंड तक फोकस रहना है। और बहुत ज़्यादा बड़ा बड़ा पेपर नहीं है, जैसे बाकी कई I B P S P O mains, S B I P O mains paper काफ़ी बड़े होते हैं, ये दो घंटे का ही पेपर है। तो अच्छे से फोकस तरीके से कीजिएगा और इन चीज़ों का थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। और लाइव क्लासेस का जो मैंने बताया वो आपको आने वाले दो तीन दिन तक लाइव अगर आप अटेंड करें तो बहुत बढ़िया। सुबह साढ़े ग्यारह बजे आपके मेंस की और शाम को सवा छः बजे क्वांट्स की रहती है। आज तो क्वांट्स का सेशन ऑफ रहेगा, आपको पता है, पर कल से आ, कोशिश ये रहेगी कि आने वाले दो तीन दिन तक हम आरआरबी क्लर्क मेंस के पिछले दो साल के क्वेश्चंस आपको करवाएं और उससे आपको आइडिया लगेगा कि पेपर कितना ईजी आता है। ठीक है, तो जाने से पहले आप सभी को बेस्ट ऑफ लक। जैसे कि मैंने कहा, बस अपना बेस्ट दीजिएगा, क्योंकि अगर आप अपना बेस्ट देंगे तो सिलेक्शन ज़रूर होगा। Now that's all for today's session. Take care.